स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी इस वीडियो में बेसिक लेक्चर टू करने वाले हैं एडजेक्टिव के बारे में। इससे पहले मैंने नाउन का एक बेसिक लेक्चर लिया, उसकी तीन वीडियो, छोटी छोटी तीन वीडियोस मैंने है वो अलग से बनाई हुई है, एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है इंग्लिश ग्रामर करके, तो आप जाके उनको देख लीजिए। ओके, तो मैंने जैसा बताया था वहाँ पर कि हम इंग्लिश को कैसे करने वाले हैं, कि जितने भी अपने पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, उनका एक बार हम बेसिक चेक करेंगे। बेसिक चेक करने के पीछे रीज़न ये है कि जब भी मैं कोई सेंटेंस लिखूं, जब हम डिटेल में करेंगे, तो एटलीस्ट आप ये पहचान पाएं कि उस सेंटेंस में जो भी कोई पर्टिकुलर वर्ड आया हुआ है उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, मायने कि वो नाउन है या फिर वो प्रोनाउन है या फिर वो कंजंक्शन है या फिर वो प्रीपोजिशन है, कुछ भी है, वो आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच में कुछ भी है, आप वो पर्टिकुलर शब्द पहचान पाए। देखो, जब तक आप पहचानोगे नहीं तब तक आप एरर नहीं निकालोगे। तो वो जो सारी चीजें वो मैंने पहले लेक्चर में आप लोगों के साथ डिस्कस की हुई है, आप जाकर वो देखें। ओके, तो आज की हम अपनी वीडियो में स्टार्ट करने वाले हैं एडजेक्टिव क्या होते हैं। ओके, एडजेक्टिव जो है, एडजेक्टिव क्वालिफाई करता है एक नाउन और एक प्रोनाउन को। क्वालिफाई का मतलब क्या होता है? विशेषता बताता है, विशेषता बताता है। विशेषता कैसे? विशेषता देखिए, कोई भी नाउन या प्रोनाउन, देखो ये एडजेक्टिव इन दोनों को ही क्वालिफाई करेगा, नाउन और प्रोनाउन को। विशेषता कैसे बताएगा? कोई चीज अच्छी है, कोई चीज बुरी है, कोई चीज सस्ती है, कोई चीज महंगी है, कोई चीज नई है, कोई चीज पुरानी है, कैसी भी चीज है, कितनी भी चीज है, एक है, दो है, उसके बारे में संख्या बताना, इशारा करना उसकी तरफ, this that, ये सारी चीजें जो होती हैं वो एडजेक्टिव होती हैं जो एक नाउन को क्वालिफाई कर दे। देखिए, क्वालिफाई का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ और सिर्फ विशेषता गुण ही बताएगा, यहां पर कुछ भी बता सकता है। क्वालिफाई करने का मतलब है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दे यहां पर, क्लियर, उसे हम एडजेक्टिव कहेंगे। इतनी चीज क्लियर होगी। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझेंगे। यहां पर आपके सामने एग्जाम्पल है, Mohan bought a big house. Okay, जैसा मैंने आपको कहा था कि हम जितने भी सेंटेंस आएंगे क्या करेंगे, कैसे करेंगे उनको, हम उनको ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने का मतलब है जितने भी इसमें वर्ड आए हुए हैं, एक दो तीन चार पांच, ये पांच जो वर्ड हैं, हम इनके बारे में इनका पार्ट्स ऑफ स्पीच यानी इनको एक्सरे करेंगे, इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच इनके नीचे लिखेंगे। और इनकी शुरुआत मैंने कैसे करनी, किसी भी सेंटेंस को अगर ब्रेक करना है तो उसकी शुरुआत हम कर रहे थे वर्ब से। वर्ब से वर्ब कैसे पहचानेंगे किसी सेंटेंस में वर्ब क्या है? देखिए, जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, एक्शन बोले तो जो कार्य को रिप्रेजेंट कर दे, कार्य बोले तो जो काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, यहाँ पे खरीदने का काम हो रहा है, जो काम हो रहा है उसको रिप्रेजेंट कर दे, उसी को हम वर्ब कहेंगे। साथ ही साथ जिसकी तीन फॉर्म होती हैं, वर्ब की तीन फॉर्म होती हैं, उसे हम क्या कहेंगे, वर्ब कहेंगे। ओके, यहां पर देखें बाय, बोट, बोट, इसकी तीन फॉर्म है तो ये वर्ब होगी। क्लियर, यहां पे ये वर्ब होगी।
ये वर्ब। अब मैंने क्या कहा था, वर्ब से वर्ब से अगर आपको किसका रिप्लाई मिल जाए, व्हाट या फिर हुम, इन दोनों का रिप्लाई मिल जाए, मतलब कि व्हाट या फिर हुम, और लगा देता हूं, व्हाट या हुम का रिप्लाई मिल जाए तो वो आपका साम वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। साथ ही साथ ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर भी होना चाहिए। एक्शन का क्या होना चाहिए, रिसीवर भी होना चाहिए। ओके, एक बार जरा मोहन बोट what, बाकी का सेंटेंस भूल जाइए, यहां पर आप लिखिए मोहन बोट, यहां पर इसके बाद जो है क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। अगर आपको उसका रिप्लाई मिल रहा है तो बेस जरूर आपके सामने ऑब्जेक्ट मिलेगा। Mohan bought what house, reply मिल रहा है तो ये हाउस क्या बनेगा, यहां पर ऑब्जेक्ट बनेगा। एक बार मैं रफ कर देता हूं, यहां पर थोड़ा ज्यादा मैंने किचपिच किचपिच कर दिया है। क्लियर, यहाँ पे एक मिनट ये भी कर देते हैं। हाँ, तो मोहन बोट what house, एक घर खरीदा, तो जब घर खरीदा है तो यहां पर मतलब कि यहां पर आपको रिप्लाई मिल रहा है तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। क्लियर। अब ऑब्जेक्ट बनेगा, कुछ ना कुछ तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच होगा, ये तो काम होता है। देखिए मैं फिर से देखिए सारी चीजें मैं एक ही लेक्चर में अगर दोबारा से वो चीजें करवाने लगा जो पहले वाले लेक्चर में करवाई थी या पहली वाली वीडियो में करवाई थी, तो वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी। तो इस बेटर रहेगा कि आप जाकर पहले वीडियो देख लीजिए जो नाउन के मैंने कराई थी। मैंने वहां बताया था कि भाई एक होता है काम, एक होता है नाम, ठीक है। कोई भी शब्द जो होता है वो दो काम करता है। जैसे ये हाउस, यहाँ पर इसका काम नाम क्या है, नाउन है, ये नाउन बना है, ठीक है। काम क्या कर रहा है, काम ये ऑब्जेक्ट बनने का कर रहा है। ये सारी चीजें मैंने डिस्कस की हुई है वहां पर। क्लियर। तो ये हाउस क्या है, नाउन है, पार्ट्स ऑफ स्पीच है ना इसका नाम, नाउन। क्लियर। ओके, मोहन क्या है, देखिए ये एक्शन का रिसीवर हो गया। मैं ये कहूंगा कि ये जो हाउस है वो ऑब्जेक्ट बनाए किसका, वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाए, वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाए। क्लियर हुआ। ए आर्टिकल होते हैं अपने पास, तीन ही आर्टिकल होते हैं, इसलिए मैं लिखूंगा नहीं, ए एन the, ये तीन ही आर्टिकल होते हैं। क्लियर, तीन आर्टिकल होते हैं। यहां पर आपके सामने यहाँ पे ए लगा हुआ ये आर्टिकल है। ओके, मोहन क्या है, देखिए एक्शन को करने वाला, एक्शन को करने वाला, ये मैंने कहा था, एक्शन को करने वाला कौन होता है, एक्शन को करने वाला कौन होता है, सब्जेक्ट होता है। एक्शन को करने वाला कौन होता है, सब्जेक्ट होता है। यहां पर इस खरीदने को काम कर कौन रहा है, ये मोहन कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर हुआ, ये सब्जेक्ट बनेगा, ये सब्जेक्ट बन गया। वही फिर से इसका काम तो हो गया सब्जेक्ट बनने का, नाम क्या है, नाम मोहन नहीं है, इसका इंग्लिश ग्रामर में नाम क्या है, इसका इंग्लिश ग्रामर में नाम है नाउन। नाउन में भी कौन सा, प्रॉपर। क्लियर। यहाँ पे सारे वर्ड्स हमने देख लिए, ये नाउन देख लिया, सब्जेक्ट बना हुआ है, ये वर्ब देख लिया, ये आर्टिकल देख लिया, ये हाउस देख लिया। क्लियर हुआ। अब ये जो वर्ड बचा है ना बिग, अब जरा सोच कर देखो ये वर्ड जो बिग है वो काम क्या कर रहा है यहाँ पे, काम करने का इन the sense, ये बिग जो है वो किसके बारे में आया हुआ है, इस घर के बारे में। कैसा घर है, बड़ा घर है, बिग हाउस। जो बिग हाउस है इसको क्वालिफाई कर रहा है तो इसको हम क्या कहेंगे, एडजेक्टिव कहेंगे।
क्लियर हुआ? एक ऐसा वर्ड जो किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई कर दे, क्वालिफाई इन the sense कि उसके बारे में कुछ आपको इंफॉर्मेशन दे दे, कुछ बता दे, आपकी लोकल लैंग्वेज में बात करूं कि आपको उस वर्ड के बारे में बता दे, तो उसको हम क्या कहेंगे? एडजेक्टिव कहेंगे। क्लियर हुआ यहाँ पर? ये था एडजेक्टिव। एक बार मैं इसको सारे को रफ कर देता हूं जो यहां पर लिखा है, और एकदम बढ़िया सा एक जादू करके हम कुछ अच्छा सा करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ओके, क्लियर हुआ ये सारी चीजें कि एडजेक्टिव क्या होता है? थोड़ा बहुत तो आपको क्लियर हो गया होगा। सारी चीजें सीखेंगे। देखिए मैंने अभी आपको क्या बोला कि, कि विशेषता बता दे, अच्छी बुरी, उसके बारे में आपको काउंटिंग बता दे, वो सारा हम करने वाले हैं कि एडजेक्टिव कितने टाइप का होता है, वो सारी चीजें अब बेसिक लेक्चर में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत हम करेंगे। क्लियर? तो आपके सामने यहाँ पर एक मिनट, ये थोड़ा सा और यहाँ से रफ करना पड़ेगा मुझे। ओके, I hope so आपने ये लिख लिया होगा सारा का सारा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर एकदम बढ़िया बढ़िया लिखा है ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो। मेरी राइटिंग जो है वो ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो इसलिए मैंने पहले लिख दिया था। आपके सामने यहाँ पे लिखा है, ये सब्जेक्ट बना हुआ है, नाउन है, ठीक है, ये वर्ब है, ये एडजेक्टिव है, ये जो है ये वर्ब ऑब्जेक्ट ऑफ वर्ब है। क्लियर? ये क्या बना है? ये ऑब्जेक्ट बना है, और इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या नाउन है, कॉमन है। इतनी चीज क्लियर हुई यहाँ पे। अब आगे चलते हैं कि इतना बताने के बाद एडजेक्टिव क्या काम करता है, क्वालिफाई करता है। अब हम जो है वो एडजेक्टिव के क्या देखेंगे, टाइप देखेंगे। ये रहे आपके सामने, ये सारे टाइप नहीं है, ये बेसिक के ही टाइप हैं। जब हम डिटेल से एडजेक्टिव करेंगे तो वहां पर हम इनके सारे जितने भी टाइप आते हैं वहां हम उसके बारे में बात कर लेंगे जब डिटेल से लेक्चर करेंगे एडजेक्टिव का। ओके, तो यहां पर आप जरा एक बार नाम पढ़ेंगे। Okay, qualitative adjective, qualitative adjective जो नाम आप पढ़ोगे उसका अगर हिंदी आपने ट्रांसलेट किया तो अपने आप बता देगा ये क्वालिटेटिव होता क्या है, क्वालिटी बताने वाला, गुणवत्ता बताने वाला। गुण गुणवत्ता कैसी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। ओके, क्वांटिटेटिव संख्या बताने वाला, पोसेसिव का मतलब अधिकार, पोसेसिव का मतलब अधिकार, डेमोन्स्ट्रेटिव संकेत, संकेत करना, न्यूमरल फिर से संख्या बताने वाला, और प्रॉपर जो प्रॉपर नाउन से बना हुआ है एक प्रॉपर एडजेक्टिव भी यहां पर होता है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे क्वालिटेटिव एडजेक्टिव, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव का मतलब nice, big, new, circular, red, wood. Quality बता रहे हैं, कैसी कैसी क्वालिटी बता रहे हैं। जैसे क्वालिटी बताने का मतलब है आपने नाइस बोला तो ओपिनियन बताया, बिग बोला तो साइज बताया, न्यू बोला तो यानी उसकी एज बताई, सर्कुलर यानी कोई उसकी कैसी शेप है, रेड यानी उसका कैसा कलर है, वुड वुडन यानी कैसा मटीरियल यूज किया गया। तो ये सारी जो है वो क्वालिटेटिव एडजेक्टिव में आती हैं। कैसा हो गया यहाँ पे, ओपिनियन बताने वाले, साइज बताने वाले, एज बताने वाले, शेप बताने वाले, कलर, मटेरियल बताने वाले, ये क्या होते हैं, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव होते हैं। क्लियर हुआ यहाँ पे? ओके, अब बात करते हैं क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव। क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव में क्या होता है, some, many, little, few, much, etcetera. एक ना मैंने आप लोगों को एक टर्म कराई थी, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। ये जो सम होता है ना, काउंटेबल अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। जैसे मैं यहां लिखूं वाटर, वाटर ये एक नाउन है, ये नाउन है। अब मैं आपसे पूछूं ये जो वाटर है क्या वो काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? क्या आप वाटर को गिन सकते हो? क्या आप वाटर को गिन सकते हो? नहीं गिन सकते। उसको माप सकते हैं, उसको आप माप सकते हैं एक लीटर दो लीटर, लेकिन आप इसको गिन नहीं सकते। जो गिन नहीं सकते उनको हम क्या कहते हैं? अनकाउंटेबल कहते हैं। तो यहां पर जो मैंने ये सम लिखा है ना, काउंटेबल स्लैश लगा के अनकाउंटेबल, इसका मतलब ये है कि सम जो है वो दोनों ही कंडीशन में काम कर जाएगा। आप एक तरीके से मैं यहां लिखूं बुक्स, बुक्स को आप क्या कर सकते हो, गिन सकते हो भैया, one book, two books, three books, ऐसे कर सकते हो। तो काउंटेबल के इसके मतलब कि जो सम है आप ऐसे कर सकते हैं, सम बुक्स और सम वाटर, दोनों ही चीजों में आ सकता है, यानी काउंटेबल के लिए भी लग सकता है और अनकाउंटेबल के लिए लग सकता है। सेम मैनी, मैनी जो है वो काउंटेबल के लिए लगेगा, मैनी बुक्स ये होगा, मैनी वाटर ये गलत होगा। लिटिल, लिटिल जो है वो अनकाउंटेबल के लिए लगेगा, लिटिल वाटर ये सही है, लिटिल बुक ये गलत है। फ्यू, फ्यू काउंटेबल के लिए लगेगा, फ्यू बुक्स और फ्यू सही है, फ्यू वाटर गलत है। मच, मच अनकाउंटेबल के लिए लगेगा। ये सारी चीजें मैंने लिखी हैं ताकि आप लोग आसानी से इन चीजों को समझ सकें। क्लियर हुआ यहाँ पे? ओके, पोसेसिव एडजेक्टिव के ऊपर आते हैं। पोसेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं? अधिकार बताने वाले। अब आप काफी सारे ये सोचेंगे कि ये my, our, your, his, her ये कैसे किसी चीज को क्वालिफाई कर देते हैं। आप एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। एग्जाम्पल में जैसे मैंने यहां लिखा my car, ये जो कार है किसकी कार है? माई यानी मेरी। यहां पर इस माई ने इस कार के बारे में बताया नहीं बताया? भैया मेरी कार है। यहां पर अगर मैं यूअर लिखता तो तुम्हारी कार है। तो ये जो वर्ड है यहां पर आने वाले, ये अधिकार ही तो बता रहे हैं इसके ऊपर। अगर अधिकार बता रहे हैं एक तरीके से इसके बारे में इंफॉर्मेशन ही दे रहे हैं। और कोई वर्ड जो किसी नाउन के बारे में इंफॉर्मेशन दे दे उसे हम क्या कहेंगे? एडजेक्टिव कहेंगे। करेंगे इनको डिटेल से बहुत बढ़िया तरीके से करने वाले हम इन चीजों को। क्लियर हुआ? तो माई हो गया, आवर हो गया, your, his, her, its, their etcetera, इन सारी चीजों को हम करने वाले हैं। जब हम प्रोनाउन का बेस, बेसिक नहीं उसका डिटेल पे जाएंगे वहां पर हम करेंगे। क्लियर हुआ? ओके, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव आ जाओ। Demonstrative adjective this, that, these, those, जरा इनको देखो। दिस जो होता है वो नजदीक वाले के लिए लगता है और सिंगुलर के लिए लगता है, मतलब एक होना चाहिए। जैसे this car ये करूंगा, this cars नहीं कर सकता क्योंकि प्लूरल हो गया। तो दिस जो है वो नजदीक हो और सिंगुलर हो, इतनी चीज क्लियर हुई। दैट जो होता है वो सिंगुलर हो लेकिन दूर हो, आपके नजदीक कोई चीज रखी है तो आप दिस कहेंगे, आपके दूर आ, कोई चीज रखी है तो आप दैट कहेंगे। ऐसे ही दीज जो होता है वो कार्स के लिए लगेगा, जो नजदीक कार्स हैं, जैसे these cars. Those जो है वो इसका उल्टा समझो, दूर के लिए लगेगा those cars, लेकिन दोनों ही जो है वो प्लूरल के लिए लगेंगे, प्लूरल के लिए लगेंगे। क्लियर? लेकिन ये नजदीक के लिए, ये नजदीक के लिए, ये दूर के लिए। सेम इन दोनों में, ये दोनों जो है वो सिंगुलर के लिए लगेंगे। किसके लिए लगेंगे? सिंगुलर के लिए। ये नजदीक के लिए और ये दूर के लिए। क्लियर हुआ यहाँ पर? ओके, ये होता है डेमोन्स्ट्रेटिव यानी संकेत करना। अगला जो है न्यूमरल एडजेक्टिव। न्यूमरल एडजेक्टिव का मतलब ये देखिए, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव यानी संख्या बताने वाला, संख्या यानी मात्रा बताने वाला, ये उसी का ही पार्ट है, अलग करके बस एक तरीके से लिखा हुआ है। इसमें क्या होता है, वन टू थ्री कोई नंबर बता दे, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं मैथमेटिकली वन टू थ्री, ऐसा नहीं है कि आप वर्ड्स में ही इसको लिखेंगे, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लियर हुआ? फर्स्ट, इसको मैंने दोनों ही में लिखा है फर्स्ट, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सेकंड थर्ड, ये जो होते हैं। अब एक और टाइप होता है, ये होता है जो वन टू थ्री, इसको कार्डिनल कहते हैं, और ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड इनको ऑर्डिनल कहा जाता है। एक तरीके से जैसे मैंने कहा ना, क्वांटिटेटिव ही का ही सब पार्ट है न्यूमरल, और न्यूमरल के सब पार्ट है कार्डिनल और ऑर्डिनल। ऑर्डिनल कौन से होते हैं? ये फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले। कार्डिनल कौन से होते हैं? वन टू थ्री वाले। इतनी चीज क्लियर हुई। ओके, अब आते हैं जो एक टाइप बचता है हमारे सामने, proper. Proper adjective. Proper adjective क्या होते हैं? जैसे इटली, जर्मनी, जर्मनी, जर्मनी से ही बना German, German German tank, German technology, Italy से बना Italian tank, Italian technology, Gandhi से बना गांधीयन फिलोसफी। तो ये जो चीजें हैं वो प्रॉपर नाउन से बनकर आई हुई होती हैं, इनको ही हम प्रॉपर एडजेक्टिव कहते हैं। ठीक है, ये कैसे क्वालिफाई कर रहे हैं? जैसे बोला ना मैंने, जर्मन टेक्नोलॉजी, जर्मन टैंक, ऐसे चीजें, जर्मन सोल्जर, तो ये सारी चीजें जो है वो किसी चीज के पहले लग कर उसको क्वालिफाई कर रही हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे? एडजेक्टिव कहेंगे। बट एक चीज ना ध्यान देने वाली चीज है, जर्मन एक लैंग्वेज का भी नाम होता है, जर्मन एक लैंग्वेज का नाम होता है, और इटालियन एक लैंग्वेज का भी नाम होता है। तो अगर ये किसी लैंग्वेज के तौर पे यूज की जाए, जैसे कहें कि मैं एक लैंग्वेज सीख रहा हूं, मैं कहूं कि मैं जर्मन सीख रहा हूं, तो वहां पर ये नाउन बन जाएंगी, वहां पर क्या बन जाएंगी? ये नाउन बन जाएंगी। लेकिन अगर किसी वर्ड को ये क्वालिफाई कर रही होंगी तो वहां पर एडजेक्टिव बन जाएंगे। अब एक थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है बच्चों को। देखिए यहां पर कुछ वर्ड ऐसे हैं जैसे ये दिस, ये नाउन, ये प्रोनाउन भी होता है, प्रोनाउन के अंदर भी यूज होता है। करवाऊंगा सारे, डिफरेंशिएट भी कराऊंगा कि कब ये नाउन होगा, कब ये आप इसको एडजेक्टिव कहेंगे, कब इसको प्रोनाउन कहेंगे, सेम टू सेम कब इसको आप एडजेक्टिव कहेंगे, कब इसको नाउन कहेंगे, वो सारी चीजें कराएंगे। देखिए जितना मैंने बोला है कि जरूरी नहीं कि ये सारे वर्ड मैं कहूं कि एडजेक्टिव हैं तो एडजेक्टिव के तौर पे काम करेंगे। बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो एक वर्ड जो है वो काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देते हैं। वो सारी चीजें हम सीखेंगे। अभी जितना बता रहा हूं उतना ही गेन करना है आप लोग, मतलब उतना ही कैच करना है, उतना ही याद रखना है। धीरे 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 आपके सामने मतलब कि रास्ते खुलते चलेंगे, आपको चलते चलना है। अभी जल्दबाजी नहीं करनी आगे बढ़ने में। क्लियर हुआ? ओके, जितना कुछ हमने सीखा अब तक आपके सामने मैंने qualitative, quantitative, possessive, demonstrative, proper, ये न्यूमरल, ये जितने भी एडजेक्टिव मैंने आप लोगों को कराए। अब आप एक काम करेंगे, आपके सामने मैं एक एक्सरसाइज लेके आ रहा हूं, आपको वीडियो पॉज करनी है। वीडियो पॉज करने के बाद आपको उन जितने भी सेंटेंस हैं, जितने ये लिखे हैं आपके सामने, सिर्फ चार ही सेंटेंस हैं, आपको क्या करना है, इन चारों सेंटेंस को ब्रेक करना है। आपको यहां पर फाइंड आउट करना है कि एडजेक्टिव कहां है। देखिए यहां कोई एरर नहीं है, एरर इसलिए नहीं है क्योंकि पहली ये जो बेसिक है, आपने एटलीस्ट एरर तो तब निकालेंगे ना जब आप बीमारी का पता कर पाएंगे। अरे बीमारी भी तब पता करेंगे आपको पता होगा कुछ उसके बारे में। तो ये वही चीज है, एरर तो तभी पता करेंगे ना जब आपको पता होगा कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। यहाँ पे आप एडजेक्टिव जानते हो, आप नाउन जानते हो, कि आप एटलीस्ट उनको पहचान तो पाए, ठीक करना तो बाद की बात है, पहला पहचानना सीखें। तो आपके सामने यहाँ पे चार वर्ड है, आपको करना क्या है, वीडियो पॉज करनी है और वीडियो पॉज करने के बाद आपको ये सारे सेंटेंस ब्रेक करने हैं अपनी बुक के अंदर या अपनी कॉपी के अंदर। क्लियर? ओके, पॉज करिए वीडियो को। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। पहला काम क्या करेंगे हम, पहला सेंटेंस ब्रेक करेंगे। कौन करेगा? I hope so आप लोगों ने कर लिया होगा, और मैं स्टार्ट कर रहा हूं अपना पहला सेंटेंस ब्रेक करना। क्या कहा था मैंने, जब सेंटेंस को हम ब्रेक करेंगे तो शुरुआत कहां से करेंगे? शुरुआत हम करेंगे वर्ब से। इस पूरे सेंटेंस में वर्ब क्या है? इस पूरे सेंटेंस में वर्ब है ये scored. Clear? Score, scored, scored, तीन फॉर्म है इसकी। ये तीन फॉर्म है तो ये क्या बनेगा आपके सामने? वर्ब। ये कौन सी फॉर्म है वर्ब की? Second form, third form, first form, उसके बारे में टेंशन नहीं लेना, वो बाद की बात है, हम बाद में उन चीजों को करेंगे। अभी फिलहाल वर्ब पहचानो। ये वर्ब हो गया आपके सामने, ये वर्ब हो गया आपके सामने। क्लियर? स्कोर्ड what, अगर आपको इसके बाद स्कोर्ड what रखने से आपको रिप्लाई मिल रहा है तो आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा। स्कोर्ड what, scored runs, तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। किसका, किसका ऑब्जेक्ट है भैया? ये ऑब्जेक्ट है स्कोर्ड का। क्लियर? नाउन है। देखिए ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट बनने का काम सिर्फ और सिर्फ नाउन और प्रोनाउन के पास है, इतना ध्यान रखना। क्लियर? ओके, यहां पर देखिए ये स्कोर करने का काम किया किसने? ये स्कोर करने का काम किया इस टीम ने, इस टीम ने इस स्कोर को किया किसने? इस टीम ने। तो ये क्या बनेगा यहां पर? सब्जेक्ट बनेगा, डूअर है ना यहाँ पे ये। क्लियर? ओके, ये इन क्या होते हैं, एक बार थोड़ा सा आप लोगों को एक आइडिया दे देता हूं कि इन, एट, ऑन, ये थोड़े बेसिक से हैं। फोर, टू, फ्रॉम, ये जो होते हैं ये क्या कहते हैं, प्रेपोजिशन होते हैं। एटलीस्ट इतना पहचानना आना चाहिए आपको। तो ये प्रेपोजिशन होते हैं, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं उसके उसके आते हैं ऑब्जेक्ट। और मैंने क्या कहा, ऑब्जेक्ट कौन बनेगा हमेशा? ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ नाउन या प्रोनाउन ही बन सकते हैं। यहां पर लिख देता हूं, ऑब्जेक्ट बनने की पावर किसके पास है? सिर्फ नाउन या प्रोनाउन के पास है। पूरी इंग्लिश ग्रामर में यही जो है नाउन या प्रोनाउन, क्या कहते हैं प्रोनाउन, ये थोड़ी सी गलत लिख दी, प्रोनाउन है ना। क्लियर? ऑब्जेक्ट जो है वो नाउन या प्रोनाउन ही बनेंगे और सब्जेक्ट भी नाउन या प्रोनाउन ही बनेंगे। पूरी इंग्लिश ग्रामर में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनने की पावर इन दोनों के पास ही है। I hope so इतनी चीज क्लियर होगी होगी। ओके, जो प्रेपोजिशन होता है, प्रेपोजिशन क्या काम करता है? एक इंफॉर्मेशन ऐड कर देता है सेंटेंस में। ये बात मैं पहले बता चुका हूं, फिर भी आप लोगों की रिवीजन यहां पर हो जाएगी। प्रेपोजिशन क्या करता है? इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम करता है। ये प्रेपोजिशन आई हुई, यहां पर प्रेपोजिशन लिख देता हूं। ओके, ये दा क्या होता है? आर्टिकल होते हैं। और मैंने क्या कहा, जब भी प्रेपोजिशन आ जाएगी, जब भी प्रेपोजिशन आ जाएगी सेंटेंस में, उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। ये बात मैंने पहले बताई हुई है। और जब ये प्रेपोजिशन आ गई तो इसका इसका अपना ऑब्जेक्ट चाहिएगा, इसका ऑब्जेक्ट चाहिएगा तो ये मैच जो है इसका ऑब्जेक्ट बनेगा। कैसे भैया? दा तो आर्टिकल होते ये बन नहीं सकता, लास्ट ये आप इसको ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते।
अरे यार ये क्या हो रहा है, लास्ट इसको आप ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते। अब क्यों नहीं बना सकते? अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बना दिया तो आप इस मैच को क्या बनाओगे, समझ रहे हो? अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बना दिया तो आप इस मैच को क्या बनाओगे? इतनी चीज क्लियर हुई। तो ये मैच जो है यहां पर ऑब्जेक्ट बन गया। किसका ऑब्जेक्ट बन गया? प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया भाई, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया। मैच है क्या? ये नाउन है, कॉमन है, हर मैच को तो मैच ही कहोगे ना, नाउन ये मैंने आप लोगों को कराया है, कॉमन प्रॉपर, ये सारी चीजें मैंने कराई हैं, एब्स्ट्रैक्ट, कलेक्टिव, ये सारी चीजें मैंने करवा रखी हैं आपको। क्लियर? तो यहां पर तो इतना हो गया ब्रेक, इतना आर्टिकल है ये मैं लिख नहीं रहा हूं। क्लियर? अब ये इंडियन, ये इंडियन कर क्या रहा है, कौन सी टीम ने स्कोर किया है? इंडियन टीम ने, ऑस्ट्रेलियन टीम ने। ये जो टीम इंडियन है ये इस टीम को क्वालिफाई कर रही है, इसके बारे में बता रही है। तो ये क्या है? ये है एडजेक्टिव। कैसा एडजेक्टिव? प्रॉपर एडजेक्टिव है ये, प्रॉपर एडजेक्टिव, क्योंकि इंडिया से बना हुआ वर्ड, इंडिया से प्रॉपर वर्ड से बना हुआ प्रॉपर एडजेक्टिव हो गया इंडियन, यहां पर बन गया ये प्रॉपर एडजेक्टिव। ओके, ये thirty three hundred eighty two क्या कर रहे हैं, कितने रन्स उन्होंने किए भैया? Three hundred eighty two runs. ये जो है ये बनेगा आपका numeral, numeral adjective, numeral adjective. Clear हुआ यहाँ पे? I hope so आप लोगों ने इतनी चीजें ब्रेक की होंगी। ओके, मैं अब ये सारा रफ कर रहा हूं, अगर ये चीजें नहीं लिखी हैं तो लिख लेना, क्योंकि ये बिल्कुल साफ साफ लिखाएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत पावर आ जाती है ना, हम ऑनलाइन जो पढ़ाते हैं तो थोड़ी बहुत पावर आ जाती है, तो उस पावर का मैं यूज करने वाला हूँ। देखो कर लिया हूँ यूज, यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ बिल्कुल एकदम साफ साफ लिखा है, बहुत मेहनत लगती है इस चीज में भी। ओके, सेकंड फर्स्ट वर्ड के फर्स्ट सेंटेंस के बाद सेकंड सेंटेंस की तरफ चलते हैं। सेकंड जो सेंटेंस है, he solved all those all। अच्छा, पहला जो सेंटेंस था Indian team scored three hundred eighty two runs in the last match, इसकी हिंदी क्या होगी? भा, भारतीय टीम ने स्कोर किए थे तीन सौ बयासी रन अपने आखिरी मैच में। क्लियर हुआ? ओके, सेकंड जो सेंटेंस है, he solved all those all those difficult questions in twenty minutes. फिर से देखिए ये प्रेपोजिशन थी, तो ये भी क्या है यहाँ पे प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। तो ये ट्वेंटी क्या है यहाँ पे, इसको क्वालिफाई तो कर रहा है, इसके बारे में बता ही तो रहे, कितने भैया? Twenty minutes. तो क्या बनेगा ये? न्यूमरल, न्यूमरल एडजेक्टिव बनेगा, न्यूमरल एडजेक्टिव बनेगा। क्लियर यहाँ पे? ओके, यहाँ पर इस सेंटेंस में वैसे मुझे शुरुआत तो वर्ब से करनी थी। सोल्ड क्या है यहाँ पे? वर्ब है। सोल्ड क्या है यहाँ पे? वर्ब है। क्या solved what? Solved questions, questions, तो ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। किसका ऑब्जेक्ट बनेगा? इस सोल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। किसने सोल्व किया? ही, ये प्रोनाउन है। क्लियर हुआ? ये प्रोनाउन है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच प्रोनाउन है। किसने सोल्व किया? ही ने किया, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर यहाँ पे? ही सोल्ड what questions, कौन से क्वेश्चन भैया? Those question. कितने थे? ऑल। कैसे थे? डिफिकल्ट थे। तो ये तीनों के तीनों यहां पर क्या आए हुए हैं? ये तीनों के तीनों एडजेक्टिव आए हुए हैं, ये तीनों के तीनों एडजेक्टिव आए हुए हैं। क्लियर हुआ?
ओके, अब ये क्या है, ऑल क्या है क्वांटिटेटिव, those क्या है डेमोन्स्ट्रेटिव, डिफिकल्ट क्या है क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। एक बार मैं इस सारे को रफ कर रहा हूं ताकि, क्योंकि यार राइटिंग ऐसी हो जाती है कि चीजें समझ में नहीं आती, तो यहां पर लिखा हुआ है आपके सामने क्वांटिटेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव, क्वालिटेटिव, ये सारा कुछ मैंने लिख दिया यहाँ पे। क्लियर। तो आप देख सकते हैं कि जो सारे के सारे ये एडजेक्टिव हैं वो एक ही नाउन को क्वालिफाई करने के लिए आए हुए हैं। इस सेंटेंस में हमने सीखा क्या, इस सेंटेंस में हमने सीखा ये कि एक नाउन को क्वालिफाई करने के लिए आप एक एडजेक्टिव लगाओ, दो एडजेक्टिव लगाओ, तीन एडजेक्टिव लगाओ, जितने मर्जी एडजेक्टिव लगाने हो लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि एक नाउन को सिर्फ एक ही बार में क्वालिफाई किया जा सकता है, उसके लिए एक ही एडजेक्टिव आएगा, ऐसा नहीं है। जितने भी सेंटेंस आएंगे हम कुछ ना कुछ उसमें नया एडिशन मतलब सीखते चलेंगे। क्लियर यहाँ पे। तो फर्स्ट सेंटेंस, सेकंड सेंटेंस के बाद हम थर्ड सेंटेंस पे चलते हैं। क्लियर। ओके, थर्ड सेंटेंस में है Ajay bought a big and costly house. फिर से वही ट्रिक क्या रहेगी हमारी, वर्ब से। वर्ब क्या है यहाँ पे, बोट है, तो ये वर्ब रही। ओके, वो बोट what house, तो हाउस क्या बनेगा यहाँ पे आपका, ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, नाउन है, कॉमन है। क्लियर। ओके, ए क्या होता है, आर्टिकल होता है। यहाँ पर मैंने कहीं पे आर्टिकल ये लिखा नहीं है, मेंशन किया नहीं है, इतनी चीज समझ आनी, आर्टिकल होते हैं, ए अंदर तीन आर्टिकल होते हैं। ओके, ए आर्टिकल है। कैसा घर खरीदा किसने, सब्जेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, नाउन है, कैसा है, प्रॉपर है। क्लियर। ये नाउन, प्रॉपर, कॉमन, ये सारी चीजें मैंने करवा रखी है। ओके, यहाँ पर आओ, Ajay bought a big and costly house. यहाँ पर ये बिग और ये कॉस्टली कर क्या रहे हैं, किसके बारे में बता रहे हैं, इस हाउस के बारे में। कैसा घर था, महंगा घर था, बड़ा घर था। तो ये बिग और कॉस्टली ये दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे, एडजेक्टिव ही तो है, एडजेक्टिव ही तो है। अब ये एंड क्या है, ये एंड जो है ये है कंजंक्शन, ये है कंजंक्शन, ये है कंजंक्शन। क्लियर हुआ। अब यहां पर सीखने को हमें क्या नया मिला, सीखने को हमें नया ये मिला कि ऊपर वाले सेंटेंस में, इस सेकंड सेंटेंस में सर आपने तीन वर्ड लगाए थे, तीन एडजेक्टिव लगाए थे, ऑल, those, difficulty, ये तीन एडजेक्टिव लगाए थे, तो आपने कहीं पर भी कोई भी कंजंक्शन यूज नहीं की थी। एक बार एंड कंजंक्शन के बारे में बता देता हूं। देखो, कंजंक्शन एक ऐसा वर्ड, एक ऐसा पार्ट्स ऑफ स्पीच है जिसका काम क्या होता है, दो नाउन को जोड़ना, दो नाउन को जोड़ना, दो नाउन को जोड़ना, या दो प्रोनाउन को जोड़ना, दो प्रोनाउन को जोड़ना, या दो एडजेक्टिव को जोड़ना, दो एडजेक्टिव को जोड़ना, या दो वर्ब को जोड़ना, दो वर्ब को जोड़ना, या दो एडवर्ब को जोड़ना, ठीक है, या दो सेंटेंस को जोड़ना। क्लियर। देखना, ध्यान देना कि दोनों एक साइड हो, लेकिन ये जो है नाउन और प्रोनाउन दोनों भाई भाई होते हैं, तो यहाँ नाउन और प्रोनाउन भी चल जाते हैं, लेकिन इनके अलावा नहीं है। यहाँ एडजेक्टिव और एडवर्ब नहीं लगा सकते, एडजेक्टिव एडजेक्टिव आएगा, वर्ब वर्ब आएगा, एडवर्ब एडवर्ब आएगा, इतना ध्यान रखना। क्लियर।
ओके, नाउन करता कंजंक्शन क्या करती है? कंजंक्शन जो है वो दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं। वो दो शब्द कुछ भी हो सकते हैं, आपके सामने लिखे हुए हैं, वो दो सेंटेंस भी जोड़ सकते हैं। क्लियर यहाँ पे? ओके, काम क्या था इस सेंटेंस में, नया क्या सीखना अपने को? देखो ऊपर वाले सेंटेंस में तीन तीन मैंने एडजेक्टिव लगाए और एक भी मैंने कहीं पर भी कंजंक्शन का यूज नहीं किया, लेकिन यहां पर मैंने दो कंजंक्शन दो एडजेक्टिव लगाए और मैंने क्या किया, एक कंजंक्शन का यूज कर लिया। ऐसा क्यों? देखिए ऊपर वाले अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर अलग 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 यहां पर एडजेक्टिव लगे हुए हैं, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव, लेकिन यहां पर क्या है, सेम ही टाइप की एडजेक्टिव है, क्वालिटेटिव और क्वालिटेटिव। तो इसलिए एक सामान्यतः एक जनरल रूल है ये, ऐसा कोई पत्थर की लकीर नहीं है कि आप इसको मानकर ही चलेंगे, जब भी आ जाएंगे आप लगाएंगे। एक सामान्यतः जनरली मानी जाती है कि जब भी सेम टाइप की एडजेक्टिव यूज हो जाए तो क्या करेंगे हम, एंड कंजंक्शन का यूज कर देंगे। क्लियर हुआ? ये सारा मैं एक बार रफ कर रहा हूं, आप आपने लिख लिया क्योंकि यार थोड़ा सा ना किचपिच किचपिच हो रही है, खिचड़ी पक रही है। ओके, हाँ भाई, ये हो गया, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया। अब जो लास्ट जो बचता है इसको हम देख लेते हैं। Sachin scored his second century in the in that tournament. Score, scored, scored, ये क्या है आपके सामने, वर्ब है। Scored what century, scored what century, ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। किसका ऑब्जेक्ट बनेगा, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। इन क्या है, प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो ये क्या बनेगा, टूर्नामेंट। प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट पीओ लिखा है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। That क्या है, कौन सी, ये इशारा तो कर रहा है that tournament, ये जो है that tournament, that ने इस टूर्नामेंट के ऊपर इशारा कर दिया, तो एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। क्लियर हुआ? अभी लिखूंगा, अभी आ जाएगा, ऐसा जादू मैं फिर से कर दूंगा, ठीक है। ओके, सचिन, ये स्कोर वर्क, स्कोर करने का काम किया किसने, इस सचिन ने किया, तो ये क्या बनेगा आपके सामने, सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर? नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर, नाउन है, प्रॉपर है। और कौन सी सेंचुरी भैया, सेकंड सेंचुरी, किसकी, हिज, उसकी सेंचुरी। ये दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे, एडजेक्टिव हैं, दोनों के दोनों क्या हैं, एडजेक्टिव हैं। इतनी चीजें क्लियर हुई, थोड़ा सा साफ करते हैं इसको, मतलब जादू करने की बारी आ गई। ओके, यहां पर देखो नाउन हो गया, यहाँ पे ये वर्ब हो गया, his possessive adjective हो गया, सेकंड न्यूमरल एडजेक्टिव हो गया, यहाँ पर ये सेंचुरी क्या ऑब्जेक्ट हो गया, किसका, वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया। वैसे मुझे यहाँ पर नाउन लिख लेना चाहिए था, दो दो बार ऑब्जेक्ट लगा दिया मैंने। क्लियर? यहाँ इन क्या है, प्रेपोजिशन है, दैट क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, टूर्नामेंट क्या बनेगा, इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, और ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनेगा, पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या इसका नाउन है। तो ये आज की वीडियो थी, I hope so आप लोगों को इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगर क्लियर हुई है तो प्लीज कमेंट करके बताना कि आप लोगों को ये चीजें समझ में आई है। अभी बिल्कुल बेसिक सा ही करवाया और ऐसा नहीं है कि इतना ही था बेसिक में, एक और आएगा इसके बाद। ये मैंने आपको एडजेक्टिव वर्सेस प्रोनाउन का मैंने करवाना है, वो इसको करवाऊंगा, क्योंकि क्या है ना कि आपको थोड़ा बहुत समझने की भी जरूरी है कि एक वर्ड this जो है वो एडजेक्टिव भी बना सकते हो, आप इसको क्या कह सकते हो, प्रोनाउन भी बना सकते हो। तो ये सब चीज़ें सीखने की ज़रूरत है। वो अगले ही जो वीडियो आएगी या कहेंगे एडजेक्टिव का सेकंड पार्ट होगा बेसिक का, उसके अंदर मैं आप लोगों को ये चीज़ें करवा दूंगा। अगर ये पसंद आई है वीडियो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मतलब चैनल को भी शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसकी इससे रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का और फेसबुक का भी, तो जाकर वहां पर ज्वाइन कर लीजिए, आपको वहां पर इसकी पीडीएफ मिल जाएंगी। Thank you for watching this video.